Welcome friends, आज हम आपको क्लास ट्वेल्थ का रिटायरमेंट ऑफ पार्टनरशिप का चैप्टर करा रहे हैं, ठीक है। अ, पूरा नाम होता है पार्ट का reconstitution of partnership firm, retirement of partner. तो जब भी किसी बिजनेस में एक पार्टनर फर्म को छोड़ के चला जाता है, रिटायर हो जाता है, मतलब छोड़ के चला जाता है, तो उसको हम रिटायरमेंट ऑफ पार्टनर कहते हैं, ठीक है। तो रिटायरमेंट ऑफ पार्टनर जो होता है, जब भी होता है तो ये फर्म के लिए रिकॉन्स्टिट्यूशन कहलाता है, क्योंकि इसमें पुराने पार्टनरशिप डीड ख़त्म हो जाता है, फिर नई पार्टनरशिप डीड बनती है, ठीक है, जिसमें प्रॉफिट बांटने के न्यू रेशियो निकालने पड़ते हैं, ठीक है। तो रिटायरमेंट ऑफ पार्टनर में क्या होता है कि एक पार्टनर जो होता है रिटायर करके चला जाता है, ठीक है। तो Indian partnership act, Indian partnership act 1932 के सेक्शन 32 के फर्स्ट पार्ट में पार्टनर्स को बताया गया है कि वो रिटायरमेंट ले सकता है, ठीक है। तो इस सेक्शन के तहत पार्टनर रिटायरमेंट ले सकता है। रिटायरमेंट से पहले उसके ऊपर कोई लायबिलिटी होगी तो वो सेक्शन 32, सेक्शन 32 के 2 पार्ट में लिखा है। और रिटायरमेंट के बाद भी लायबिलिटी हो सकती है अगर वो बिना पब्लिक नोटिस के जारी, मतलब बिना पब्लिक नोटिस जारी किए अगर कोई पार्टनर रिटायरमेंट ले लेता है तो सेक्शन 32 के पार्ट 3 के तहत वो अगर बिना पब्लिक नोटिस दिए जारी, बिना पब्लिक नोटिस के जारी किए अगर वो रिटायरमेंट ले लेता है तो उसके ऊपर रिटायरमेंट के बाद भी लायबिलिटी आ सकती है। तो liability of the act before retirement, retirement से पहले अगर कोई लायबिलिटी उत्पन्न हो सकती है तो वो चुकानी पड़ती है पार्टनर को, वैसा सेक्शन 32 के भाग 2 में बताया गया है। और अगर बिना पब्लिक नोटिस जारी किए अगर वो रिटायरमेंट हो जाता है तो, तो भी लायबिलिटी चुकानी पड़ेगी रिटायरमेंट के बाद भी, यानी liability for the act after retirement कहलाएगा वो, तो उसको 32 के भाग 3 में बताया गया है, ठीक है। तो हमें रिटायरमेंट की तैयारी कैसे करनी है? रिटायरमेंट की तैयारी करने के लिए यहाँ स्टेप बताए गए हैं। पहले कुछ और बातें जान लेते हैं, जैसे जब भी कोई पार्टनर जैसे रिटायर होता है तो उसे क्या-क्या चीज़ों का एडजस्टमेंट करना पड़ता है हमें। तो ये लिखा है adjustment at the time of retirement of partner. Retirement of partner होने पर क्या-क्या एडजस्टमेंट करना पड़ता है। तो पहला है जैसे न्यू प्रॉफिट शेयर रेशियो और गेनिंग रेशियो निकालना पड़ता है। एडजस्टमेंट ऑफ गुडविल, गुडविल का एडजस्टमेंट करना पड़ता है। एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट या रिजर्व या लोन, मतलब इनका भी एडजस्टमेंट करना पड़ता है। रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाना पड़ता है ताकि सभी एसेट्स और लायबिलिटी का रिवैल्यूएशन किया जा सके। कम, और ये लिखा है कि computation of amount of payment ड्यू ऑन पेमेंट, मतलब compensation of amount due to partner, payment to partners retiring partner. मतलब मतलब जो पार्टनर रिटायर हो रहा है उसे कितना पैसा देना है उसका टोटल निकालना पड़ता है। और उसके बाद ना एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल, यानी पार्टनर के बीच में कैपिटल का एडजस्टमेंट भी करना पड़ सकता है, ठीक है। तो ये लगभग पूरा चीज़ें करना पड़ता है। तो हमें पेपर में क्या करना है कि जैसे स्टडी द क्वेश्चन, कि हमें पहले क्वेश्चन को पढ़ना है और केयरफुल मैंने ध्यान से पढ़ना है, और प्रिपेयर स्ट्रक्चर, और सारे स्ट्रक्चर बना लेने हैं। अगर वो जनरल एंट्री कहेगा तो जनरल एंट्री के स्ट्रक्चर बना लेने हैं, अगर वो लेजर कहेगा तो लेजर के लिए आपको रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाना पड़ता है, इसके अंदर पार्टनर्स की कैपिटल अकाउंट बनाना पड़ता है, ठीक है। और कभी-कभी बैलेंस शीट भी बनाने को बोल सकता है, ठीक है। नहीं तो पार्टनर्स के एग्जीक्यूटर अकाउंट बनाना पड़ता है। तो क्वेश्चन ज़्यादातर यहीं तक होता है कि रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाओ, पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट बनाओ और पार्टनर के एग्जीक्यूटर का अकाउंट बनाओ। नई बैलेंस शीट बनाने को नहीं बोलता है, ठीक है। अगला एक कैलकुलेट करना है गेनिंग रेशियो और न्यू रेशियो। तो ये सब आप सीख रखे हो कि जैसे ए बी सी पार्टनर है और मान लो सी रिटायर कर गया तो न्यू रेशियो क्या होगी। तो जो बिना क्वेश्चन में कुछ कहे, अगर सिर्फ ये दे दिया कि सी रिटायर हो गया है तो सी का हिस्सा छोड़ देंगे, तो न्यू रेशियो बचे हुए पार्टनर की कहलाएगी पाँच रेशियो तीन। गेनिंग रेशियो भी यही हो जाएगी पाँच रेशियो तीन, अगर क्वेश्चन साइलेंट है। नहीं तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमें देखना पड़ता है कि अगर सी रिटायर हो रहा है तो सी का, सी अपना हिस्सा ए को कितना दे के जा रहा है, बी को कितना दे के जा रहा है, क्या वो ए को पूरा दे के जा रहा है। तो उस हिसाब से क्वेश्चन में हमें गेनिंग रेशियो और न्यू रेशियो निकालना पड़ता है। तो न्यू रेशियो निकालने का फॉर्मूला होता है old ratio plus gaining ratio, और गेनिंग रेशियो निकालने के लिए न्यू माइनस ओल्ड रेशियो करना पड़ता है, ठीक है, जो कि सब बच्चों को आता होगा। इसके बाद हमें वर्किंग नोट में क्या करना पड़ता है कि ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल, रिटायरमेंट के समय गुडविल का भी ट्रीटमेंट करना पड़ता है। एक गुडविल बैलेंस शीट के अंदर दी होती है उसे एग्जिस्टिंग गुडविल कहते हैं, और एक बैलेंस शीट के बाहर दी होती है, ठीक है, जिसको हम नॉन एग्जिस्टिंग गुडविल कह सकते हैं। तो जो गुडविल बैलेंस शीट के अंदर दी होती है यानी एग्जिस्टिंग गुडविल, उसको राइट ऑफ करने की जनरल एंट्री करनी पड़ती है। तो उसकी जनरल एंट्री होती है all partners capital account debit to goodwill account old ratio में करनी पड़ती है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि सभी पार्टनर्स की कैपिटल को डेबिट कर दिया जाता है और गुडविल को क्रेडिट कर दिया जाता है। इससे पुरानी जो बैलेंस शीट में पड़ी गुडविल होती है, जो कि परचेज गुडविल होती है, वो राइट ऑफ हो जाती है, ठीक है। और तुरंत इसकी पोस्टिंग भी करनी पड़ती है। तो जब हम पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट बनाएंगे, जिसमें हम रिटायरमेंट पार्टनर का भी कैपिटल बनाएंगे, तो उसके अंदर डेबिट साइड में टू गुडविल की एंट्री कर देंगे और ओल्ड रेशियो में पैसा बांट देंगे, ठीक है।
एक होता है कि जैसे हम बैलेंस शीट के बाहर वाला गुडविल देखते हैं या एडजस्टमेंट में दिया होता है गुडविल, तो उस गुडविल की क्या ट्रीटमेंट करनी पड़ती है। तो उसके लिए पहले आपको गेनिंग रेशियो निकालना होगा, ठीक है। गेनिंग रेशियो निकालने में कोई कोई पार्टनर सेक्रीफाइस भी कर सकता है, तो उसको बांटने के लिए जो बैलेंस शीट के बाहर गुडविल देता है उसको बांटने के लिए क्या एंट्री करनी पड़ती है, तो उसमें हम पहले गेनिंग रेशियो निकालेंगे और gaining partners capital account debit कर देंगे, या कंटिन्यूइंग पार्टनर, गेनिंग पार्टनर या continuing partners capital account debit कर देंगे और टू रिटायरिंग पार्टनर कर देंगे, यानी गेनिंग पार्टनर्स को डेबिट करके रिटायरिंग पार्टनर को क्रेडिट कर देंगे। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि हर बार सारे पार्टनर गेन नहीं करते हैं, उसमें से एक आध पार्टनर सेक्रीफाइस भी कर जाता है, तो उस केस में हमें एंट्री करनी पड़ती है gaining partners capital account debit to retiring partners या to outgoing partners capital account और to sacrificing partners capital account करनी पड़ती है, ठीक है। इस केस में इनमें कितने कितने गुडविल डाला जाएगा, तो हमें फर्म की गुडविल दी होगी, उसको उसमें हम रिटायरिंग पार्टनर मान लो बी है या सी है, तो उसके मान लो बी है तो बी के शेयर से गुना कर देंगे, ए है तो ए के शेयर से, सी है तो सी के शेयर से गुना करके सबकी गुडविल निकाल लेंगे। और हमेशा इसका डेबिट साइड और क्रेडिट साइड बराबर आएगा जनरल एंट्री में, ठीक है, वो तो सबको पता है, ठीक है। इस प्रकार से हम गुडविल को मल्टीप्लाई कर देंगे रिस्पेक्टिव गेनिंग शेयर, यानी जो जो पार्टनर गेन कर रहे हैं उनके शेयर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो सबकी गुडविल के पैसे निकल आएंगे, ठीक है। कई बार पर्सन में ना हिडन गुडविल भी हो सकता है, छुपा हुआ गुडविल, यानी तो हिडन गुडविल के केस में क्या करना पड़ता है, हिडन गुडविल के केस में पहले आपको देगा कि लमसम पेमेंट, यानी रिटायरिंग पार्टनर को टोटल हम कितनी पेमेंट पे कर रहे हैं। फिर हम देखेंगे कि all capital after adjustment of retiring partner, retiring partner का सारा एडजस्टमेंट करने के बाद कितना कैपिटल बन रहा है। मान लो हम उसे एक लाख रुपए दे रहे हैं, उसका पूरा बनना है सत्तर हज़ार, तो हमने तीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा दे रहे हैं, तो वो तीस हज़ार रुपये जो एक्स्ट्रा है वो हिडन गुडविल के हैं, ठीक है। वो पूरा का पूरा हिस्सा उस पार्टनर का गुडविल आ जाएगा, ठीक है। फिर उस, उसको फिर उसको जो गेनिंग पार्टनर होंगे वो पे करेंगे गेनिंग रेशियो में, ठीक है। कई बार पर्सन में आता है कि गुडविल को पहले राइज करो और फिर गुडविल को राइट ऑफ करो, तो जब हम गुडविल को राइज करते हैं तो उसकी जनरल एंट्री होती है goodwill account debit to all partners capital account, और इसे ओल्ड रेशियो में बांटा जाता है, ठीक है। और जब गुडविल को राइट ऑफ करने को कहता है तो वो continuing partners capital account debit to to goodwill account, ये एंट्री करनी पड़ती है। कंटिन्यूइंग पार्टनर जो कंटिन्यू रह जाते हैं वो वाले, ठीक है, और इसको फिर न्यू रेशियो में बांटना पड़ता है। तो ऊपर वाले को ओल्ड रेशियो में राइज करते हैं और जब हम उसे राइट ऑफ करते हैं तो उसे न्यू रेशियो में करते हैं। तो इस प्रकार से इसका ऑटोमेटिक प्रभाव भी यही पड़ता है जो ऊपर था, gaining partners capital account debit to retiring partner, तो बिल्कुल वही असर इसका भी नेट इफेक्ट इसका भी वही पड़ता है, ठीक है। तो इतना हमें समझ लिया कि जब हम रिटायरिंग का क्वेश्चन करेंगे तो हमें यहाँ पर पहला काम करना है क्वेश्चन को पढ़ना है, फिर जनरल एंट्री बनाना है या लेजर उसके स्ट्रक्चर बना लेना है, फिर उसके बाद गेनिंग रेशियो निकालना है वर्किंग नोट में, फिर गुडविल भी पता कर लेना है और गुडविल के बारे में पूरा बता दिया गया है। इसके अलावा फिर हमें क्या करना है कि बैलेंस शीट में जाना है और बैलेंस शीट में आपको फिर पढ़ना है, ठीक है। फिर हम बैलेंस शीट में देखते हैं कि एक लायबिलिटी साइड होती है, एक एसेट साइड होती है। तो लायबिलिटी साइड पे आपको क्या मिलेगा, आपको सारे फ्री रिजर्व मिलेंगे, जिसको कई लोग चॉकलेट भी बोलते हैं। तो यहाँ पे हमें फ्री रिजर्व मिलेंगे, ठीक है। फ्री रिजर्व में जैसे आपको जनरल रिजर्व मिलेगा, कैपिटल रिजर्व मिलेगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का क्रेडिट बैलेंस मिलेगा, कंटीजेंसी रिजर्व मिलेगा, अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट का नाम हो सकता है, ठीक है, रिटेन अर्निंग्स का नाम हो सकता है, रिजर्व फंड हो सकता है। तो इन सबको आपको डेबिट करना है, मतलब इन सबके डेबिट बैलेंस, मतलब इसकी जनरल एंट्री क्या करेंगे, इन सबको डेबिट कर देंगे और to old partners capital account को क्रेडिट कर देंगे, ठीक है। और इसमें से कुछ स्पेशल रिजर्व होंगे जैसे वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व और इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व। तो इसको अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन देखना पड़ेगा कि क्लेम ज़्यादा तो नहीं आ गया है, कम तो नहीं आ गया, उसके अकॉर्डिंग ही सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो ये सब तो आप जानते होंगे, इसको हम रहने देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देखा कि जितने भी ये रिजर्व होते हैं बैलेंस शीट के अंदर फ्री रिजर्व यानी चॉकलेट होते हैं, उन सबको जो रिटायरिंग पार्टनर के साथ साथ सभी पार्टनर्स में ओल्ड रेशियो में बांट दिया जाता है। उसकी जनरल एंट्री होती है कि इन रिजर्व को डेबिट कर देते हैं और ओल्ड पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट कर देते हैं, ठीक है, ओल्ड रेशियो में। इसके अलावा सेट साइड में आपको कूड़े मिलते हैं। कूड़े जैसे आजकल कूड़ा बोलते हैं, इसमें आता है जैसे फिक्टिटियस असेट्स होते हैं, ठीक है। फिक्टिटियस असेट्स में आपका हो सकता है डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर अकाउंट लिखा हो, ठीक है, मिसलेनियस एक्सपेंस अकाउंट लिखा हो, प्रीलिमिनरी एक्सपेंस अकाउंट लिखा हो, एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस अकाउंट लिखा हो, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का डेबिट बैलेंस लिखा हो, तो इतने नाम हो सकते हैं। तो इन सब के लिए जनरल एंट्री क्या होगी, इन सब के लिए all partners capital account debit करके टू फिक्टिटियस असेट्स या टू, ये सारी चीज़ें टू में डाल देंगे। तो ये पार्टनरशिप कैपिटल को कम करती हैं, तो इसीलिए जनरल एंट्री करते समय इनको all partners capital account debit करके इनको क्रेडिट करना पड़ता है। और ये पुराने मतलब सभी पार्टनरशिप कैपिटल या पूंजी को बढ़ाती हैं, तो इसीलिए इन सबको डेबिट करके और क्रेडिट कर दिया जाता है to all partners capital account में, क्योंकि हम जानते हैं कि पार्टनरशिप कैपिटल बढ़ने पे क्रेडिट की जाती है और कैपिटल घटने पे डेबिट। तो हमने देखा कि जितने भी यहाँ पे चॉकलेट हैं उसकी भी हमें पोस्टिंग करनी होती है ओल्ड रेशियो में, और जितने भी फिक्टिटियस एसेट्स या कूड़े होते हैं उनका भी हमें मतलब पार्टनरशिप कैपिटल अकाउंट में ओल्ड रेशियो में ट्रांसफ़र करना पड़ता है, ठीक है। लेकिन ध्यान रहे कि इसके अंदर जैसे टैक्स, टैक्सेशन फंड है, इसको ट्रांसफ़र नहीं किया जाता है। एम्प्लॉय, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड है, उसको ट्रांसफ़र नहीं किया जाता है, ठीक है। और एम्प्लॉय सेविंग फंड होगा वो भी ट्रांसफ़र नहीं किया जाता है। मशीनरी रिप्लेसमेंट फंड होगा तो उसको भी, यानी कोई स्पेशल फंड होगा तो उसको पार्टनर्स के खाते में ट्रांसफ़र नहीं किया जाता है, उसको छोड़ के सीधा उसको बैलेंस शीट में वैसे ही रहने दिया जाता है, ठीक है।
तो इतनी चीज़ें करनी पड़ती है, ठीक है। तो यानी जितने भी फ्री रिजर्व्स होते हैं उनको डेबिट करके to all partners capital account, और जितने भी कोड़े होते हैं तो सभी पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट कैपिटल को डेबिट करके टू फिक्टिशियस एसेट्स अकाउंट, ठीक है, ये कर दिया जाता है। तो उम्मीद करता हूँ इतना आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो इसके बाद हमें क्या करना पड़ता है, इसके बाद हमें वैसे ही रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाना पड़ता है, ठीक है। इसका दूसरा नाम होता है profit and loss adjustment account, और इसका नेचर क्या होता है, इसका नेचर होता है नॉमिनल अकाउंट। नॉमिनल अकाउंट कैसा अकाउंट होता है, जिसमें सभी हानियों को, खर्चों को डेबिट किया जाता है और जितने भी नुकसान है डेबिट किया जाता है, और जितने भी इनकम है, गेन है, फ़ायदे हैं उनको क्रेडिट किया जाता है। तो जितने भी नुकसान है उनको डेबिट साइड लिखा जाता है, जितने फ़ायदे हैं क्रेडिट साइड लिखा जाता है, इसीलिए ये नॉमिनल अकाउंट कहलाता है। तो नुकसान जैसे एसेट्स का कम होना, इसके यहाँ पे रिकॉर्ड किया जाता है रिवैल्यूएशन के डेबिट साइड में, ठीक है, सॉरी। और उसी तरह अगर कोई फ़ायदा हो गया, एसेट्स बढ़ गया तो उसे क्रेडिट साइड लिखा जाता है। कोई लायबिलिटी बढ़ गई, नुकसान है तो डेबिट साइड लिखा जाता है, लायबिलिटी घट गई, फ़ायदा हो गया तो क्रेडिट साइड लिखा जाता है। फिर दोनों साइड का टोटल किया जाता है, तो ये साइड ज़्यादा ये कम आने पे गेन आता है, और ये साइड ज़्यादा ये साइड कम होने पे लॉस आता है। जो गेन होता है वो पार्टनर्स में क्रेडिट साइड चला जाता है, और जो लॉस होता है वो पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट के डेबिट साइड में चला जाता है, ठीक है। ये जो गेन या लॉस होता है इसको ओल्ड रेशियो में पार्टनर्स में बांट दिया जाता है, ठीक है। इसके तुरंत दो, दो इफेक्ट भी देखने पड़ते हैं। तो अगर मान लो असेट्स गिर रहा है तो जो हम बैलेंस शीट बनाएंगे तो बैलेंस शीट में भी हम वो असेट्स को कम करके लिखेंगे। अगर असेट बढ़ रहा है तो असेट बढ़ा के लिखेंगे। ऐसी कोई लायबिलिटी बढ़ रही है, घट रही है तो उसे बैलेंस शीट में तुरंत शो कर लेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से नोट किया जाता है। उसके अलावा, ठीक है ना, तो इतना चीज़ें कर लेना है। उसके अलावा फिर हमें कैपिटल अकाउंट बनाना पड़ता है। पार्टनर्स की कैपिटल अकाउंट जब बनाते हैं रिटायरमेंट के समय तो उसमें भी कुछ एडजस्टमेंट जो है हमें करनी पड़ सकती है, ठीक है। तो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में पहले तो पार्टनर्स का सारा बैलेंस शीट में से देख के पार्टनर्स का अगर कोई बैलेंस पड़ा है क्रेडिट साइड का तो उसे यहाँ पे लिख देते हैं बाय बैलेंस बीडी, तो उसको यहाँ लिख देते हैं तीनों में, ठीक है। या कोई करंट अकाउंट का बैलेंस दिया होगा बैलेंस शीट में तो वो लिख देते हैं, ठीक है। इसके अलावा रिवैल्यूएशन का प्रॉफिट लिख देते हैं, ठीक है। फिर जनरल रिजर्व होगा वो दे देते हैं, एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट में हो, में हिस्सा होगा वो देंगे, ठीक है। ऐसी कोई गुडविल होगी, ठीक है, गुडविल जब निकालेंगे गुडविल तो वो वो दे देंगे, जो कि हम एडजस्टमेंट वर्किंग नोट करके बांटते हैं, प्रीमियम फॉर गुडविल यानी, ठीक है, वो दे देंगे। तो यहाँ प्रीमियम फॉर गुडविल नहीं होता, सिर्फ गुडविल होता है। ऐसी है प्रॉफिट है up to the date of retirement, retirement के समय तक का अगर कोई प्रॉफिट है तो वो भी दिया जाता है, ठीक है। अगर पार्टनर साल के बीच में रिटायर होता है तो उसको प्रॉफिट का हिस्सा भी दिया जाता है। ऐसी पार्टनर को कोई सैलरी या कमीशन पर्सन में करेगा तभी दिया जाता है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पर्सन में कहा होगा लो करो तब दिया जाता है, ठीक है।
पार्टनर्स के डेबिट साइड में क्या क्या आएगा, जैसे रिवैल्यूएशन का लॉस आ जाएगा, ठीक है। अगर कोई पार्टनर ड्राइंग किया होगा वो पैसा आ जाएगा, अगर इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग चार्ज करना है वो पैसा आ जाएगा, ठीक है। कोई एक्यूमुलेटेड लॉस के बारे में दिया होगा या फिक्टिटियस असेट्स के बारे में दिया होगा तो वो बढ़ जाएगा यहाँ, ठीक है। यानी जितने भी चॉकलेट है उनको क्रेडिट साइड में लिख दिया जाएगा और जितने भी कूड़े हैं उनको इस साइड लिख दिया जाएगा, ठीक है। और रिवैल्यूएशन का लॉस है तो वो लिख दिया जाएगा, ठीक है। तो और इसके बाद ना अगर कोई पेमेंट की है तो टू कैश लिख देंगे, पेमेंट कर देंगे। अगर कुछ पेमेंट करने के बाद कुछ पैसे देने बाकी हैं तो उसे हम सी के लोन अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देंगे, क्योंकि अभी ये रिटायर हो रहा है तो उसके लोन अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देंगे, ठीक है। और अगर डेथ हो रहा है यानी पार्टनर का मतलब डेथ हो रही है तो फिर उसके एग्जीक्यूटर को दे देंगे, ठीक है। तो एग्जीक्यूटर अकाउंट बनाना पड़ता है पार्टनर्स के किसी मतलब डेथ हो जाने पर, ठीक है। रिटायरमेंट के समय नहीं बनाना पड़ता है एग्जीक्यूटर अकाउंट, फिर उस रिटायरमेंट वाले पार्टनर का लोन अकाउंट बनाया जाता है, ठीक है। अब जैसे रिटायरिंग पार्टनर्स का पैसा है तो उसको हम पहले पता कर लेंगे कितना पैसा देना है, तो retiring partners capital account debit कर देंगे, और अगर उसे कैश दिया गया है तो टू कैश की जनरल एंट्री लिख देंगे, टू कैश। और अगर उसके कुछ पैसे देने बाकी हैं उसे लोन में ट्रांसफ़र करना है तो रिटायरिंग पार्टनर्स के लोन अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देंगे, ठीक है। फिर उसकी पेमेंट देने की भी बारी आती है, उसको पेमेंट देते हैं, ठीक है। तो पेमेंट देने पे उसको इंटरेस्ट भी देना पड़ता है, तो फिर इंटरेस्ट और लोन अकाउंट डेबिट निकाल के मतलब उसकी जनरल एंट्री बनती है, इंटरेस्ट और लोन अकाउंट डेबिट करके टू रिटायरिंग पार्टनर्स के लोन अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, ठीक है। फिर जब जब हम पेमेंट करते हैं तो retiring partners loan account debit करके टू कैश अकाउंट या बैंक अकाउंट की एंट्री कर दी जाती है, ठीक है। तो इस प्रकार से रिटायरमेंट में क्वेश्चन किए जाते हैं। फिर हमें बैलेंस शीट भी बनानी पड़ती है, ठीक है। उससे पहले एक चीज़ और है कि क्या होता है कि जैसे कोई पार्टनर रिटायरमेंट ले रहा है, ठीक है, तो मान लो उसके पैसे अभी तक हमने पूरे नहीं चुकाए हैं, ठीक है, तो उसे हम ये कह देते हैं कि चलो अभी रुक जाओ, पैसे लेने जो है अब साल के एंड में आना। तो जैसे मान लो ऐसी लाइन है, ये एक अप्रैल को बिजनेस शुरू हुआ और बीच में कोई समय में पार्टनर मर गया, तीन महीने चार महीने पार्टनर मर गया, तो फिर नौ महीने और बिजनेस चला, तो नौ महीने बाद हमने बोला कि यहाँ पे बाद में आना तो तुम्हारा हम पेमेंट कर देंगे। तो नौ महीने तक फर्म ने जो प्रॉफिट कमाया है, तो उस नौ महीने में जो फर्म ने प्रॉफिट कमाया है तो उस प्रॉफिट में उस पार्टनर की कैपिटल का भी योगदान रहा है, उतने पैसे का योगदान रहा है, ठीक है। तो इस केस में उसको इस उसको कंपनी के कंपनी के Indian partnership act Indian partnership act nineteen thirty two में बताया गया है कि सेक्शन थर्टी सेवन के तहत उसको जितने महीने का उसका पैसे का कैपिटल का इस्तेमाल हमने प्रॉफिट कमाने के लिए किया था तो उस प्रॉफिट में उसको उसको भी हिस्सा दिया जाएगा। तो उस हिस्से को निकालने के लिए दो तरीके हैं।
इन दोनों में से जो ज़्यादा आएगा प्रॉफिट वो दिया जाता है, ठीक है। तो डेथ में भी दिया जाता है, रिटायरमेंट में भी दिया जाता है। तो सेक्शन सैंतीस में लिखा है कि एक तो क्या दिया जाता है, six percent interest on balance amount, यानी जितना भी पैसा उसको चुकाना बाकी है उस पर उसे छः परसेंट इंटरेस्ट देंगे, ठीक है। तो मान लो पचास हज़ार रुपये देने हैं तो पचास हज़ार का छः परसेंट इंटरेस्ट देंगे। और फिर दूसरा है कि share of profit earn proportionate to his amount outstanding to total capital. Total capital में उसके जितने पैसे बाकी हैं उसके शेयर का हिस्सा निकालेंगे। उसको निकालने के लिए शेयर इन प्रॉफिट निकालने के लिए आउटस्टैंडिंग अमाउंट यानी उसके जितने पैसे बाकी हैं, मान लो पचास हज़ार बाकी हैं तो उसको लिख देंगे, और नीचे ना रिमेनिंग पार्टनर्स की कैपिटल लिख लेंगे, प्लस जो पार्टनर रिटायर हो रहा है या डेथ हो रहा है उसकी कैपिटल भी ऐड कर लेंगे आउटस्टैंडिंग अमाउंट, तो उनको जोड़कर मल्टीप्लाई कर देंगे प्रॉफिट से, ठीक है। जो कि इस आठ या नौ महीने के दौरान जो हमने कमाई थी वो प्रॉफिट से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये एक हिस्सा आ जाएगा। फिर दोनों देखेंगे कि छः परसेंट वाला जो हिस्सा ज़्यादा आ रहा है कि ये हिस्सा ज़्यादा आ रहा है, तो जो हिस्सा ज़्यादा आ रहा है तो ये पैसा पार्टनर्स को देना पड़ेगा, ठीक है, रिटायरिंग या डेथ वाले पार्टनर को देना पड़ेगा, ठीक है। फिर आखिरी में हमें बैलेंस शीट बनाना पड़ता है। बैलेंस शीट बनाने में, बैलेंस शीट बनाने से पहले एक चीज़ है, जैसे यहाँ पर जैसे हमें रिटायरमेंट में ना कैपिटल एडजस्टमेंट भी दे सकता है, ठीक है। तो जैसे हम ये सारा जोड़ लेंगे और ये सारी चीज़ें घटा देंगे तो यहाँ पे हमें इस बैलेंस का बैलेंस निकल आएगा बाय बैलेंस सी डी। तो यहाँ पे फिर हमें कैपिटल एडजस्टमेंट करने को पड़ता है। तो देखो कैपिटल एडजस्टमेंट कैसे करना पड़ता है। तो कैपिटल एडजस्टमेंट में हमारे को तीन केस देखने को मिलता है, case one, case two, case three. तो एक एक करके ध्यान समझना है। पहला है कि जैसे यहाँ पे पर्सन में टोटल कैपिटल और न्यू फर्म दे देगा, पर्सन दे देगा कि ए और बी सी पार्टनर है, सी रिटायर हो रहा है और सी रिटायर हो रहा है तो नई फर्म की कैपिटल इतनी होगी। तो जो हमें टोटल कैपिटल दे देगा तो उसी टोटल कैपिटल को फिर न्यू रेशियो में निकाल लेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। फिर न्यू रेशियो में मान लो ये रिटायर हो गया तो न्यू रेशियो यही हो जाएगा, अधिकतर ऐसा ही होता है, नहीं तो पर्सन में जैसे बताया होगा तो इस हिसाब से न्यू रेशियो निकाल लेना और बचे हुए पार्टनर में न्यू रेशियो में ये जो नई कैपिटल है इसको बांट देना। तो नई कैपिटल बांटने के बाद फिर तुम वही कैपिटल अकाउंट में चले जाना और कैपिटल अकाउंट में जाकर जैसे मान लो ये हमारा कैपिटल अकाउंट है तो यहाँ ए बी सी है, तो यहाँ पर हमने टू बैलेंस सी डी जो लिखने वाले थे जोड़ जाड़ के, तो उसकी जगह अब ये जो न्यू रेशियो है तो इनको बांट देंगे। फिर दोनों तरफ टोटल करेंगे, दोनों तरफ टोटल करने पे जो साइड कम आएगा तो उसके लिए हम या तो कैश अकाउंट खोलेंगे, क्वेश्चन साइलेंट है तो कैश अकाउंट खोलना है, अगर क्वेश्चन कहेगा तो तभी जाके करंट अकाउंट खोलना है, ठीक है। यानी हम पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट जब बनाएंगे तो उसमें दोनों तरफ जब जोड़ेंगे तो जिस साइड बैलेंस कम पड़ रहा है उस साइड कैश अकाउंट या करंट अकाउंट खोलेंगे। अगर कैश अकाउंट नहीं खोलेंगे करंट अकाउंट खोलेंगे तो अगर करंट अकाउंट अगर मान लो डेबिट साइड है तो इसको लाइबिलिटी साइड शो किया जाता है, और अगर ये क्रेडिट साइड आ रहा होगा तो इसे एसेट साइड शो किया जाता है, ठीक है, बैलेंस शीट में। उसके बाद जो होता है रिटायरिंग पार्टनर्स का बैलेंस निकाल लिया जाता है, फिर उसमें कहेगा कि उसको कैश पे करो तो कैश पे कर दिया जाता है, और कैश पे करने को नहीं बोला होगा तो उसके लोन अकाउंट खोल के ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। अब क्योंकि वो पार्टनर्स का लोन है हमारी फर्म पे तो इसे बैलेंस शीट में लाइबिलिटी साइड भी शो किया जाता है, ठीक है, ये भी ध्यान रखना है, इसको अधिकतर बच्चे भूल जाते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये जो मैंने बताया आपको समझ में आया कि पहले केस में टोटल कैपिटल न्यू फर्म की दी होती है, फिर टोटल कैपिटल में नई न्यू रेशियो में बांट दिया जाता है, फिर बैलेंस शीट में लिख के दोनों तरफ बैलेंस निकाला जाता है, जहाँ पे कम पड़ता है पैसा वहाँ कैश अकाउंट खोला जाता है, और कैश अकाउंट खोला जाता है तो जहाँ भी पैसा कम पड़ता है, अगर पैसा कम पड़ रहा है तो वो पार्टनर जो होता है वो लाएगा, और अगर वो ज़्यादा है तो पार्टनर निकाल लेगा, ठीक है, उस प्रकार। नहीं तो फिर करंट अकाउंट खोला जाएगा, और करंट अकाउंट अगर खोला जाएगा तो उसे बैलेंस शीट में भी शो किया जाएगा, ठीक है, ठीक है, आगे समझ में। इसके बाद हम क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। इसके अंदर आपको कह रहा है कि total capital of new firm not given. इसके अंदर पर्सन में आपको ना टोटल कैपिटल नई फर्म की नहीं दी होगी, इसके लिए हमें खुद जुगाड़ लगा के न्यू कैपिटल फर्म की निकालनी पड़ेगी। तो उसे कैसे करा जाएगा, तो ए बी सी तीनों के हम एडजस्टमेंट कर रहे थे कैपिटल अकाउंट में, तो कैपिटल अकाउंट में तीनों का एडजस्टमेंट कर रहे थे तो उसमें ए और बी का जो एडजस्टेड कैपिटल आपको पता चल जाएगा। तो जो बचे हुए पार्टनर होंगे उनका केवल आप एडजस्टेड कैपिटल जोड़ के निकाल लेंगे। तो मान लो ए का एक लाख आ रहा है, बी का एक लाख आ रहा है, तो दोनों को जोड़ लेना तो दो लाख आ जाएगा। उसे कंबाइंड कैपिटल के नाम से आज पता कहते हैं, उसे कंबाइंड कैपिटल के नाम से जाना जाता है। फिर कंबाइंड कैपिटल जो आएगा तो उसको हम पर्सन में बताएगा कि उसी को न्यू रेशियो उसी को न्यू कैपिटल मानना है, तो फिर उसी को तुम न्यू रेशियो में बांट दोगे। फिर बांटने पे दोबारा तुम कैपिटल अकाउंट में बैलेंस निकालोगे तो वही बैलेंस दोबारा से कैश अकाउंट या करंट अकाउंट में चला जाएगा। फिर वैसी कैश और करंट अकाउंट खोलने के बाद फिर वैसे ही जो अभी बता रहे थे लगभग सारा वैसे ही करना होता है, ठीक है। इसके बाद केस तीन होता है, इसके अंदर सी को सी को कहता है कि सी को पैसे पे कर दो, ऐसे बोलता है कि सी को पैसे पे कर दो और इसको पे करने के लिए ए और बी लाएंगे, ठीक है। तो इस रेशियो में पैसा लाएंगे ऐसे कुछ कहता है वो। तो उस केस में क्या करना पड़ता है कि टोटल कैपिटल फर्म के निकालने के लिए सारा एडजस्टमेंट करने के बाद ए का बैलेंस निकाल लेते हैं, ठीक है। After all adjustment capital account में सारा एडजस्टमेंट करने के बाद ए की कैपिटल निकाल लेंगे, बी की कैपिटल निकाल लेंगे, और जो मान लो कोई पार्टनर रिटायर होता है सी, तो सी का भी पैसा जितना देना है वो भी जितना पेबल है वो भी जोड़ लेंगे। तो ए का बैलेंस जोड़ लेंगे, बी का बैलेंस जोड़ लेंगे और सी का अमाउंट जितना चुकाना है वो जोड़ लेंगे। तो ये तीनों को जोड़ लेंगे तो यही फर्म की टोटल कैपिटल होगी, और फिर इसी को न्यू रेशियो में बांट देंगे और फिर वही बैलेंस करने के लिए कैश या करंट अकाउंट खोल लेंगे, ठीक है। एक तो ये तरीका होता है। और कई बार क्या होता है कि पर्सन में कहता है कि हमें, हम चाहते हैं कि कैश कैश का बैलेंस जो है ना उसमें इतना पैसा एग्जिस्ट रहे, ठीक है, इतना पैसा एग्जिस्ट रहे। यानी पर्सन में देगा कि कैश अकाउंट बैलेंस शीट में देखोगे तो कैश अकाउंट है उसमें दस हज़ार पड़े होंगे, कहेगा कि अब हम कैश में पाँच हज़ार छोड़ना चाहते हैं, ठीक है, तो पाँच हज़ार हम छोड़ना चाहते हैं, पहले से उसमें कितनी पड़ी है, दस हज़ार रुपये पड़े हैं, तो जितना हमें आवश्यकता है तो रिक्वायर कैश कैपिटल आप ऐड कर लोगे, और पुराना वाला जितना पड़ा हुआ था बैलेंस शीट में उसे एग्जिस्टिंग कैश बैलेंस कहते हैं, तो उसको आप लेस कर दोगे तो आपकी टोटल कैपिटल आ जाएगी। फिर उस टोटल कैपिटल को वही अकॉर्डिंग वही न्यू रेशियो में ए और बी में बांट दोगे और वैसे ही एडजस्ट करोगे, ठीक है। दोबारा सुन लो कि इस तीसरे केस में क्या होता है कि ए का बैलेंस जोड़ लिया, बी का बैलेंस जोड़ लिया, और जो रिटायर हो रहा है उसका बैलेंस जोड़ लिया, और कहेगा कि कैश के अंदर इतना बैलेंस छोड़ दो तो उतना ऐड कर लेना और पुराना कैश का बैलेंस लेस कर देना, ठीक है। तो आपका टोटल कैपिटल आ जाएगा। फिर उसी को न्यू रेशियो में ए और बी में बांट देना है, फिर उसी उसी अनुसार दोनों तरफ बैलेंस करना है। फिर बैलेंस करने पे कैश अकाउंट ही खोलना है, करंट अकाउंट इस केस में हम नहीं खोलते हैं, ठीक है। तो याद रहे इस केस में करंट अकाउंट नहीं खोला जाता है क्योंकि क्योंकि सारा पेमेंट हम कैश कर देंगे पार्टनर को, पुराने पार्टनर, तो इस वजह से यहाँ पे कैश अकाउंट ही खोला जाता है, करंट अकाउंट नहीं खोला जाता है, ठीक है। तो ये थी हमारी पूरी कैपिटल एडजस्टमेंट, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा। उसके बाद फिर हमें क्या करना पड़ता है कि उसके बाद हमें फिर बैलेंस शीट को क्लोज़ करना होगा। बैलेंस शीट को क्लोज़ करते समय आप चेक कर लोगे कि नई लाइबिलिटी अगर कोई बढ़ घट गई है तो उसको ठीक कर लोगे, कोई नए एसेट बढ़ घट गए हैं उसको ठीक कर लोगे, पुरानी गुडविल ख़त्म हो गई होगी तो यहाँ मत लिखना, कोई कूड़ा या फैक्ट्री से ख़त्म हो गया होगा तो यहाँ मत लिखना, ऐसे कोई फ्री रिजर्व पड़े थे तो वो ख़त्म हो गए होंगे यहाँ मत लिखना, और नए पार्टनर कभी रिटायर हुआ था तो उसका पेमेंट नहीं किया गया है तो लोन का पैसा बचा होगा तो वो लिख देना, और अगर पेमेंट कर दिया गया है तो कैश में से लेस कर देना, ठीक है। और अगर बैंक से लोन लेना पड़े तो बैंक ओवरड्राफ्ट के नाम से यहाँ भी आ सकता है, ठीक है। अगर कोई पार्टनर ने एसेट टेक ओवर कर लिया था तो उस पार्टनर के कैपिटल से काट लिया गया था तो ठीक है, नहीं तो उसको यहाँ पे शो करना पड़ता है, ठीक है। इस तरह इस तरीके से करने के बाद फिर दोनों तरफ का जो इधर जो कैश का बैलेंस बच रहा था नई कैपिटल, तो नई कैपिटल यहाँ पे पूरी शो कर देंगे नए पार्टनरों की, और इस प्रकार दोनों तरफ आपका टैली कर जाएगा, ठीक है।